दोस्तों, आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि आज के समय में बीमारियां कितनी तेज़ी से फैल रही है। अब आप हमारे आसपास ही या घर के किसी भी सदस्य को देख लो, कोई ना कोई बीमारी निकल ही जाएगी। तो उन सारी बीमारियों के लिए कई सारे टेस्ट और स्कैन भी होते हैं। इन्हीं से संबंधित एक टेस्ट CT scan और MRI scan भी होता है। इसमें कंप्यूटर के द्वारा मनुष्य के शरीर से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण अंगों की जांच करके बीमारी का पता लगाया जाता है। कई सारे मरीजों के मन में एक सवाल जरूर आता है कि आखिर CT scan और एमआरआई में क्या अंतर होता है और दोनों में कौन सा स्कैन अच्छा होता है और कौन से टेस्ट हमें करवाना चाहिए। इतना ही नहीं, इन दोनों की मशीन भी काफ़ी समान होती है, इसीलिए लोगों के मन में कई और सारे प्रश्न आते हैं कि आखिर दोनों में क्या अंतर है। तो दोस्तों, चलिए आज के वीडियो में ये जानते हैं कि CT scan और MRI scan क्या होता है और इनमें क्या अंतर होता है। CT scan का पूरा नाम Computed Tomography Scan होता है। CT scan या CAT scan एक विशेष प्रकार का टेस्ट होता है जो कि एक x-ray और एक कंप्यूटर के इस्तेमाल से किया जाता है और इस टेस्ट में हमारे शरीर में कुछ विशेष अंगों का image बनता है और इससे शरीर में बीमारी का आसानी से पता लगाया जाता है। CT scan को Computerized axial tomography के नाम से भी जाना जाता है। वैसे तो CT scan x-ray का ही एक रूप होता है, लेकिन यह उससे थोड़ा अच्छा होता है और इससे शरीर के अंगों का image को x-ray के तुलना में और अच्छे से देखा जा सकता है। CT scan में मरीज को काफ़ी आराम रहता है क्योंकि जो स्कैनिंग की जाती है वो काफ़ी जल्दी होती है और image का रेजोल्यूशन भी हाई होता है। CT scan का उपयोग मुख्य रूप से चोटों और शरीर में हो रही बीमारियों का इलाज करने के लिए किया जाता है, क्योंकि इसके द्वारा निकली रिपोर्ट से यह क्लियर हो जाता है कि पेशेंट को क्या बीमारी है और शरीर का कौन सा हिस्सा किस कारण से प्रभावित है। CT scan का उपयोग muscles disorder, bone fracture, tumour, cancer, heart disease, internal wounds और इंटरनल ब्लीडिंग का पता लगाने के लिए किया जाता है। CT scan करने से पहले व्यक्ति को कुछ भी खाने पीने के लिए नहीं दिया जाता और CT scan होते समय अगर उसने कोई लोहे की धातु या सोने के गहने पहने हो तो उसे निकाल दिया जाता है। इसके बाद व्यक्ति को बड़े आकार की CT scan मशीन के अंदर टेबल पर सुलाया जाता है। इस दौरान व्यक्ति को हिलना डुलना बिल्कुल नहीं होता है, नहीं तो स्कैन का image धुंधला हो सकता है, इसलिए मरीज को अंत तक एक ही पोजीशन में रहने को कहा जाता है। CT scan के द्वारा एक संकीर्ण x-ray बीम का प्रयोग किया जाता है और वह व्यक्ति के शरीर के आसपास घूमता है और शरीर के अलग-अलग भागों से image की एक चेन तैयार करता है। शरीर के सभी भागों का क्रॉस सेक्शनल image बनाने के लिए इसमें कंप्यूटर के द्वारा इस जानकारी का उपयोग किया जाता है। कई टुकड़ों में image बनाने के बाद कंप्यूटर के द्वारा इस तरकीब को अपनाया जाता है। उसके बाद कंप्यूटर इन इमेजेस को स्कैन करके थ्री डी image के आकार में बदल देता है, जिसे डॉक्टर आसानी से देख लेते हैं और इसमें शरीर के सभी अंगों का image स्पष्ट दिखाई देता है। CT scan के जरिए शरीर के बारे में पूरी जानकारी मिलती है, जिसमें हेड, चेस्ट, स्केलेटन सब कुछ शामिल है। इतना ही नहीं, इसमें गर्दन, कंधे, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, यूरिनरी ब्लैडर आदि की भी आंतरिक जानकारी मिलती है।
MRI का पूरा नाम मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग है। MRI scan एक ऐसी टेक्निक है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो वेव्स की सहायता से शरीर के अंगों एवं उसकी कोशिकाओं का क्लियर एवं डिटेल image बनाया जाता है। ज़्यादातर MRI मशीनें बड़ी एवं ट्यूब के आकार की चुंबकीय मशीन होती है। जब किसी व्यक्ति को MRI मशीन के अंदर लेटाया जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र उस व्यक्ति के शरीर में अस्थायी रूप से हाइड्रोजन परमाणुओं का पुनर्निर्माण करता है। रेडियो वेव्स के कारण ये संगठित परमाणु एक बहुत ही कमजोर सिग्नल उत्पन्न करते हैं जो शरीर के विभिन्न अंगों का एक क्रॉस सेक्शनल image बनाता है। इसके अलावा MRI machine 3D image भी बनाती है जिसे विभिन्न एंगल से देखा जा सकता है। यह डिफरेंट बीमारियों के निदान के लिए सेफ और एक्यूरेट इमेजिंग में से एक है। चलिए अब ये जान लेते हैं कि MRI scan कैसे किया जाता है। MRI scan करने के लिए सबसे पहले तो मरीज के हाथों की नस पर एक गैलन लाइन कॉन्ट्रास्ट डाई को रखा जाता है, जिसके द्वारा MRI मशीन से डॉक्टर शरीर के अंदर की स्ट्रक्चर को देख सकता है। इसके बाद मरीज को टेबल पर लिटाया जाता है और उसके पैरों पर एक बेल्ट लगा दिया जाता है, जिससे मरीज कोई हलचल ना कर पाए और आराम से लेटा रहे, ताकि MRI image साफ आए और टेक्नीशियन को जांच करने में भी कोई परेशानी ना हो। MRI मशीन के अंदर एक इंप्रेसिव मैग्नेटिक स्पेस होता है, जिसके कारण पेशेंट थोड़ा डिस्ट्रेस और ऑकवर्ड सा महसूस करता है। MRI स्कैनिंग में इम्पल्शन बनने से MRI image एक लेयर के रूप में कंप्यूटर को भेजता है। MRI कराते समय मरीज को मशीन के अंदर एक आवाज़ महसूस हो सकती है, क्योंकि MRI मशीन के द्वारा लेयर रूप में एक image लेने के लिए मैग्नेटिक एनर्जी तैयार होती है। MRI scan के द्वारा heart, liver, uterus, brain, joints, kidney और शरीर के अंदर की डिजीज यानी कि होल बॉडी की जांच की जा सकती है और उपकरणों को मरीज के शरीर में पहुंचाए बिना ही इसके अंगों की स्थिति स्कैन image की सहायता से आसानी से मिल जाती है। MRI scan एक खास और मजबूत रिजल्ट देता है, जिससे डॉक्टर्स को रोगों की पहचान करने में और इसका इलाज करने में मदद मिलती है। आइए अब ये जान लेते हैं कि CT scan और MRI scan में बेसिकली क्या अंतर होता है। MRI scan में नॉर्मल और एबनॉर्मल टिश्यू के बीच का जो डिफरेंस है वो CT scan से ज़्यादा साफ दिखाई देती है। MRI scan CT scan की अपेक्षा ज़्यादा महंगा होता है। तीसरा यह कि CT scan में रेडिएशंस के लिए x-ray बीम का उपयोग करते हैं, जबकि MRI में मैग्नेटिक फील्ड और रेडियो फ्रिक्वेंसी पल्सेस का उपयोग करते हैं। चौथा डिफरेंस यह है कि MRI द्वारा किए गए स्कैन से बहुत सारी जानकारी मिलती है, जैसे कि सॉफ्ट टिश्यू, बोन और अन्य इंटरनल स्ट्रक्चर के डिटेल image, जो कि CT scan नहीं दे पाता। MRI scan के तुलना में CT scan कम पेनफुल होता है। MRI scan में काफ़ी स्ट्रांग मैग्नेट का प्रयोग होता है, इसलिए ये सुरक्षा के मुद्दे में दिक्कत कर सकता है और ये दिक्कत CT scan में बिल्कुल भी नहीं होता। CT scan रेडियो एक्सपोजर्स का खतरा पैदा कर सकता है, लेकिन इसमें कोई दर्द नहीं होता, जबकि MRI अधिक पेनफुल होता है, लेकिन इसमें रेडियो एक्सपोजर्स का खतरा नहीं होता है। इसके अलावा MRI किडनी और लीवर डिसऑर्डर वालों के लिए खतरनाक हो सकता है, जबकि CT scan में ऐसा कुछ नहीं होता।